तो महा तुपान विपोर जोए गुजराट से ठक्रानी के बद अब राजिस्थान की तरफ बढ़ता हुआ नसरा रहा है लेकिन कहर लगातार गुजराट में अभी भी जारी है, मुसादार बारिश जारी है और सबसे बड़ी चुनौती यहीं बनी हुई है कि जो जमाव की स्थिती बनी हुई है कैसे जल निकासी की जाए और इसके साथ ही कई रूट्स ऐसे है जो कि पूरी तरीके से पेड़ गरने के बादित हो चुके है बिजली सप्लाइ पूरी तरीके से ठप हो चुकी है लेकिन यो दिस्तरफन अंटी आरेफ और एस्टी आरेफ की टीम काम में जुटी हुई है और आप समझे किस तरह से बड़ी चुनोतियों का सामना गुजरात ने यहां पर किया है लेकिन अब क्योंकि तबाही अपने निशान जरूर छोड़ती है कुछ निशान जो छोड़े गए हैं उनसे निप्ता यहां पर बेहत तेजी के साथ जा रहा है भले ही अब राजस्तान में इसने दस्तक दियो लेकिन गुजरात में जो कहर बरपा उस कहर ने हर किसी के होश पाखता कर दिये बिल्कुल और अब यही महा तुपान जो है राजस्तान की तरफ बढ़ रहा है वहाँ पर भी इसका असर दिखने लगा है जस्पीत मेरी सेयोगी लगतार ड्राउंड जीरो पर मौजूद है जो की पलपल की तस्वीर आप तक पहुचा रही है एक बार फिर से जस्पीत का हम रुक कर लेते हैं जस्पीत तभाई के निशान और मंजर लगतार आप दिखा रही है अभी फिलाल खालात क्या कुछ बने हुए है क्या अभी भी बारिश हो रही है तेज हवाईं चल रही है पिर्फूर रतिका में आपको बताऊं कि इस वक्त बारिश तो रही है बारिश रुकी हुई है जब पुजर्ट की माल पड़ती है तो चब्सक्र बॉनस आपि हो जाता है यह आप देखिए यहां पर यह तो बढ़ने हो और आपके लोगतार आपके आएं पुजर्ट की माल पड़ती है नजर आ रही है क्योंकि उनका भड़ती हुआ है लखली का वो खड़ता है तो इनका सामान पुरी तरीके से खराब हो चुपा है तरशल पुजर्ट के लोगते हैं ने को एकिराटर पीशे स्कूल में सुखिया गया लेकि महां पर भी पानी भर गया एसे में एंडियारक की अभी भी सवचिगाली है एंडियारक के ज़वान अंदर मौदूब है ताकि को यह सब्सक्राबश नहीं है विकाव आप यह तक् बिल्कुल जस्प्रीट देखें बिल्कुल सही बात आपने कहीं कि जब यह प्रात करते कापदा आती हैं तो यह अपने पीछे ऐसे जख्म छोड़ जाती हैं जो सालों सालों तक जो है लोगों के लिए भुलाना नामुम्केन हो जाता है 1998 का जिक्रम लगातार कर रहे हैं जो इस वक्त वहाँ पर लोगों की मौत हुई थी तो हमने देखा था कि आज भी लोग जो है किस तरीके से उस चकरवाती तूफान को भूल नहीं पाएं और आज के अगर हम आज की तारीक की बात करें आज भी जब आप मांडवी के लोगो जो हैं बनाए जाते हैं विशाल का जाहज आपको यहाँ पर नजर आएंगे लेकिन तबाही की वो दास्तान सुनिए कि आकर जब वो चकरवाती तूफान यहाँ पर हिट कर रहा था जब 135-145 किलोमीटर प्रती घंटे की रफ्तार से हवाँ चल रही थी तो यह आधा से पूरी तरीके से सतर बितर हो चुका है इसके टुकड़े टुकड़े हो चुके हैं यह पूरी तरीके से बरबाद हो चुका है आपको लकड़ी के टूटे हुए जो हिससे नजर आ रहे होंगे वो यह बताने के लिए काफी है कि हवाई जो है वो इतनी जादा तेज थी कि ये पूरा बना हुआ जहाज था मैं अपने कैमरे में नसीब सिंग को कहूँगे एक बार जूमिंग करके दिखा है पूरा जहाज क्योंकि ये जब आधा जहाज आप देखेंगे तो ये सरफ से लेट साइट से जो है पूरी तरीके से बना हुआ है लेकिन जब आप उस तरफ जाएंगे तो राइट साइट से ये पूरा तूटा हुआ क्योंकि ये वो हिस्सा है जो चकरवाती तूफान अपने साथ जो हवा में और समंदर में हमने देखा भी ता किस तरीके से कल जो कुछ भी समंदर के रास्ते आ रहा था वो किस तरीके से समंदर अपने साथ ले जाने को जो है अमादा था आप एक बार समंदर की तरफ भी नज़र डालेंगे तो आप समंदर हलाकि थोड़ा शांता लेकिन एक बार फिर से यहां पर बारिश देखे शुरू हो चुकिया समीर पर तखरी मचाने के लिए बिल्कुल आतुर है और यह तस्वीर हमाद तर पहुचा रहे हैं रहूंदीवों से हमाद तर जब सो किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चल रही थी हमाई जावाज रिपोर्टर पहुचा रहे थी हर तस्वीर नísरा perfect यह अस्पास आप डेखें गये वहा थे चल रही है जिन条र क्रलक बहुत मुच्किल है जो छोटी पत्थर हैं खुलिक रहे हैं अ Бेकर यह ख़िए अक है पूरा इलाका इसरे को उस्पिरावर नजर आ रहा है है नहाथ तोफान में जब मुश्किल हो रहा था पेर टिकाना तब चल रही थी नौन स्टॉप कवरेज अंधेरे में जब समंदर संसनी मचा रहा था तब मिनट भर भी नहीं रुका कैमरा सबसे मुश्किल हालात में सबसे दमदार, सबसे सचीक रिपोर्टिंग वार रों से लेकर ग्राउंड सीरो तक की हर खबर, हर तस्विर यहाँ पर ताकतवर हो रहा है यही वो तस्विर है आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं यह चलने वाला है हमें खुद बिवार का एक सहरा लेना पुड़ रहा है यहाँ पर बालंस करना भी जो आपने आपको बहुत जादा मुश्किल हो जाता है। विकास आप दिखाईए कैसे वो जो महिला है वो अपने घर से जो सामान है जो सामान बइचा हुआ है। स्वीरे निकल करके सामने आई है और हमने देखा कि यहाँ पर तमाम जो लोग थे वो घर पर लोटे और जब लोटे तो वहाँ पर सामान ही नहीं था यानि कि एक बार अपने घर की तरफ गए कि अगर कुछ बचा कुछा सामान है जिसको अपने रोज की जिंदगी में उसको इस्तमाल कर पाएं तो हो लेकिन जिस तरीके से यह टुफान बेपर जॉय है जो काफी ज्यादा खतरनाक साबित हो सकता था क्योंकि तुफान रोकिना दो लोग ना इनसानी हातों में नहीं है लेकिन जिस तरीके से नुप़ान के तेवर थे उसके बाद जो है महाँ पर इतना बड़ा तुफान इतना खातरनाक साइकलोन खुद्रत का ऐसा कहत जो दुनिया की किसी भी व्यवस्था के लिए चुनौती बन सकता है लेकिन हिंदुस्तान में विपोर जोय तुफान से ने बचने के लिए जिस तरह की तैयारियां पहले सी की कई थी उसी की वज़ा से इतनी बड़ी आपता में भी बहुत ही कम दुखसान का सामना करना पड़ा है विपोर जोय तुफान जब गुजुरात के तक से टकराया तो बहुत ही भयावे था कच्चे मकालों को उखाड देने वाला था और इसके लिए पहले ही अलर्ट जारी कर दिया गया था ऐसे घरों को खाली कर बा दिया गया था लोगों को भी ऐसे प्रभावित लाकों से निकाल कर पहले ही सुरक्षित जगों पर पहुच्चा दिया गया था इन तयारियों की वज़ा से ही मुचसान बेहत कम हुआ सबसे बड़ी बात कि खुद प्रिधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने इस तुफान से निपटने के लिए मोच्चा संभाल रखा है तुफान टकराने के पहले प्रिधान मंत्री ने कापात बैठक बुलाई थी तुफान से होने वाले नुकसान को कम करने पर जोर दिया गया केंद्र के स्तर से तैयारों की समिक्षा की जाती रही केंद्र सरकार की एजेंसियों ने तुफान के बीच मोच्चा संभाला सोशल मीडिया में मैंने पड़ा तो मैं एक दम स्तब्द था कि प्रधान मंत्री जी ने मात्र मानव जीवन की चिन्ता नहीं की साथ ही में गीर में बसने वाले हमारे देश की पैचान सीहों की भी शेरों की भी पैचान उन्होंने चिन्ता की है प्रानियों की भी चिंता किये, गाउ में बसने वाले सभी नागरिकों की चिंता किये, खेतों की चिंता किये प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी काबिनेट के काई मंत्रियों को विपोर जोए तुफान से निपटने की तैयारियों का ज्वाइजा लेने के लिए ग्राउंड जीरो तक भेजा जिसमें स्वास्ते मंतरी मंसुक मांडविया मतस्य और पशुपालन मंतरी पुर्शोत्तम रुपाला और रेल राज्य मंतरी दर्शना जर्दोश शामिल है पीम मोदी गुजरात के मुख्यमंतरी भुपेंद्र पटेल से लगातार संपर्क में रहे तूफान से लड़ने की तैयारिया, तूफान के वक्त होने वाले नुकसान, तूफान के वक्त और तूफान के बाद में तमाम जरूरतों की जानकारी लेते रहे पीम मोदी ने गुजरात के गीर के बबर शेरों की साथ साथ अन्य वन्य जीवों की सुरक्षा भी सुनिश्चित करने पर जोर दिया केंद्रे गुरह मंतुराले ने जिस तरह से तैयारियां की थी उसकी वज़े से अरब सागर में उठे अब तक के सबसे बड़े तुफान के भारत के तटिये इलाकों से तेज रफतार हवा और भारी बारिश के साथ टकराने के बावजूद नुकसान काफी कम रहा गुरह मंतुरी आमिति शहा ने विपोर जोय के मद्दे नजर बैठक बुलाई तुफान और उसके प्रभाव पर लगातार नजर रखी हुई है और केंद्रे एजेंसियों के तैनाती इस तरह से की गई कि देश के सभी प्रभावित अलाकों में दिन और रात रहत और वचावकारे को जारी रखा जाए उन्निस सो अचानवे की तुफान में ग्यारा सो से ज़्यादा मौत हुई थी उस वक्त पुर्भा नुमान की सुविधा नहीं थी इस बार दस दिन पहले तुफान का पुर्भा नुमान लगाया गया तुफान की गती और दिशा पर लगातार नजर थी एक लाग से ज़्यादा लोगों को सुरक्षित निकाला गया राहत कैंपों में खाने पीने की पूरी व्यवस्था की गई आठ प्रभावित जिलों में 631 मेडिकल टीम तेनाथ है ओक्सिजन और दवाई का स्टॉक रखा गया है 521 अस्पतालों में पावर बैक अप की व्यवस्था की गई 504 एंबुलेंस लगातार लच पर हैं और फ्रंट लाइन पर हैं सबसे बड़ी बात की ऐसी आपदा की सिपी में लोग एक दूसरे से फोन पर संपर्क नहीं कर पाते नेटवर्क की विवस्थाएं अमूमन खत्म हो जाती हैं लेकिन इस बार ऐसी विवस्था की गई कि भारी बारिश और तबाही वाले तुफान के बीच भी नेटवर्क कनेक्शन काम करते रहे मोबायल नेटवर्क काम करते रहे इसके लिए सरकार ने इंटरसेप्टर रोमिंग की सुविधा दी यहां तक की एक कदम आगे सोचते हुए अगर नेटवर्क टावर भस्त होते हैं तो सेटलाइट फोन और वायरलेस नेटवर्क को भी तैयार रखा गया नेटवर्क की ऐसी विवस्था की वज़से एमरजेंसी कारियों में लगी एजेंसियां एक गूसरे से आसानी से संपर्क में बन्य हुई है और साथी लोगों तक भी तेजी से रहात पहुचाई जा रही है